नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी आप देख रहे हैं sports club official India का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपका स्वागत करते हैं एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ब्लाइंड करके एक और टॉपिक के बारे में। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Vidarbha regional cricket tournament for the blinds जो कि होने वाला है। आ, उसके ऊपर हम बात कर रहे थे। कल अकोला की टीम का हमने एनालिसिस किया था, आज हम Chandrapur के एनालिसिस के साथ आपके साथ जुड़ चुके हैं। तो Chandrapur की टीम कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पे हम सबसे पहले बी वन कैटेगरी वाइज देखें तो बी वन कैटेगरी में चार नाम है, जिसमें उमर शेख का नाम आता है जो कि जो है पिछले कुछ टाइम से लगातार इंटर स्टेट इवेंट्स में खेलते हुए नज़र आ रहे हैं डोमेस्टिकली, और ठीक ठाक यंगस्टर हैं, बेहतरीन तरीके के बॉलर हो सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त इफेक्टिव बॉलर है। और देखना होगा इन पे बी वन बॉलर बॉलिंग की मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा मदार रहेगी इस पूरी की पूरी टीम के अगर हम देखें तो। आ, उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे इनके तरफ से ये एक जो है प्लेयर्स जो जिन पर हमें बी वन कैटेगरी में वॉच आउट रखना होगा। अनिकेत जीवतेड़े यहाँ पे आपको ऑफकोर्स मिलेंगे, उसके अलावा आकाश काडीवार रहेंगे और साथ ही साथ योगेश ठाकरे रहेंगे। ये उनके जो है चार बी वन प्लेयर्स हो जाते हैं। बी टू कैटेगरी में अगर हम देखें तो यहाँ पे उनके सबसे ज़्यादा बेहतरीन प्लेयर्स हैं। क्रीम ऑफ द जो है टीम ये है, जिसमें यहाँ पे आपको अनिकेत खामनकर मिलेंगे जो कि इनके कप्तान रहने वाले हैं। और उसके अलावा अगर हम देखें तो ये देखिए बी टू कैटेगरी में अनिकेत खामनकर के साथ साथ यहाँ पे आपको बहुत सारे और नाम हैं, जिसमें से जो है गणपत कंडे आपको नजर आते हुए नजर आएंगे। उसके अलावा करण नवगड़े आपको देखेंगे। उसके अलावा सारंग जो सावन पोरेवार सावन पोरेवार भी आपको यहाँ पे जो है नजर आएंगे। और उसके अलावा यहाँ पे अंश नागराड़े, ये आपके जो है पांच बी टू प्लेयर्स रहेंगे। बी थ्री कैटेगरी के तरफ हम चले तो यहाँ पर भी काफ़ी बेहतरीन नाम है। राजकुमार धुर्वे यहाँ पे नजर आएंगे। उसके अलावा गौरव झाड़े एक बहुत बड़ा नाम है डोमेस्टिकली, लगातार नेशनल क्रिकेट में भी खेले हुए हैं, तो इनके ऊपर निगाहें रखनी होगी। उसके अलावा हम देखें तो राजकुमार धुर्वे भी काफ़ी टाइम तक इंटर स्टेट इवेंट्स में एक्टिव नज़र आते हुए नज़र आए हैं, तो उन पर हमें निगाहें रखनी होगी। पवन राउत इस टीम में रहेंगे और संकेत इस टीम में रहेंगे। तो ये ओवरऑल इनके तेरह प्लेयर्स बनते हैं। जो क्रीम है वो ऑफकोर्स बी टू प्लेयर्स हैं। बी थ्री प्लेयर्स में भी बेहतरीन नाम है। टीम ठीक है, बैलेंस नज़र आ रही है। बी वन कैटेगरी प्रोबेबली जो है वो थोड़ी सी वीकनेस बन सकती है इस टीम की, जो लग रहा है देख के वो यही एकमात्र वीकनेस है। बाकी टीम बेहतरीन है और ऑन अ गिवन डे किसी भी टीम को हराने का मादा इस टीम में है। कल हमने अकोला के बारे में भी बात किया था, वहाँ पर भी बेहतरीन टीम, वो भी बेहतरीन है। और आज यहाँ पे Chandrapur को देख रहे हैं, वो भी बेहतरीन टीम है। तो देखना होगा किस तरह से वो परफॉर्मेंसेस करते हैं दोनों ही टीमें। और हम और कल एक और टीम लेके आएंगे और बारह तारीख को भी एक और टीम लेके आएंगे उसके अलावा। और इसी तरह से जो है हर दिन हम चारों दिन चारों टीमों को कवर करेंगे और फिर तेरह से जो है लाइव एक्शन को शुरुआत हो जाएगी और लाइव एक्शन भी होगा और लाइव एंड एक्सक्लूसिवली ये टूर्नामेंट जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में देखने मिलेगा। तो प्लीज़ बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।